नमस्कार दोस्तों, आपको याद होगा 2017 में उड़ीसा के द्वारा एक डिमांड किया गया था कि जो paika revolution हुआ था उड़ीसा के अंदर उसको first war of independence declare कर दिया जाए। आज के डेट में आपको पता होगा कि जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 है उसी को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला जाता है, लेकिन यहां पर उड़ीसा के द्वारा डिमांड थी कि paika revolution को यह बुलाया जाए। तो इसी को लेकर फाइनली सेंट्रल गवर्नमेंट का यह निर्णय आया है और पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने ये कहा है कि इसको हम first war of independence declare नहीं कर सकते। तो ये पूरा मामला क्या है, paika revolution क्या था, वो सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit करिए, वहां पर सारी जानकारी चाहे UPSC, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग सभी कुछ आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आप उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे हो क्या रहा है, अब इसकी चर्चा क्यों चल रही है। जैसे आपको पता होगा कि उड़ीसा के अंदर जो बीजेडी है, नवीन पटनायक की पार्टी, वो इस समय पावर में है। तो बीजेडी के एमपी प्रशांत नंदा, उनके द्वारा यहां पर एक क्वेश्चन पूछा गया था कल्चर मिनिस्ट्री से। तो जो यूनियन कल्चर मिनिस्टर हैं जी कृष्ण रेड्डी, उनसे जब ये क्वेश्चन पूछा गया कि क्या paika rebellion को, रेवोल्यूशन को, रेबेलियन को क्या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हम कह सकते हैं, तो यहां पर उनका ये बयान आया है, रिटर्न रिप्लाई आया है सेंटर की तरफ से और कहा है कि हम इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं बोल सकते। और जैसा मैं आपको बताया कि 2017 से उड़ीसा इसको लेकर डिमांड कर रहा है और प्रेजेंट में 1857 वाला जो सेपॉय म्यूटिनी था उसी को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला जाता है। लेकिन इसके अलावा मैं एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको बता दूं कि 2017 में जब ये पूरा मामला चल रहा था तो उस समय जो एचआरडी मिनिस्टर थे, अभी तो क्या है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया है एचआरडी मिनिस्ट्री, तो उस समय जो मिनिस्टर थे प्रकाश जावड़ेकर जी, उन्होंने इसको लेकर भी बयान दिया था और कहा था कि 1817 का जो paika revolution है इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हम बुला सकते हैं और इसको एनसीईआरटी बुक्स वगैरह में भी इंक्लूड किया जाएगा। ऐसा आया था, लेकिन इसको ऑफिशियल तरीके से जो कंफर्मेशन है वो अभी तक सरकार के द्वारा नहीं किया गया था। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि ये paika rebellion था क्या, ये रेवोल्यूशन पूरा था क्या। तो देखिए इसको paika bidroha भी कहते हैं, जो कि 40 साल पहले हुआ था। 1857 में आपका रिवोल्ट हुआ था, सेपॉय म्यूटिनी, तो उसके 40 साल पहले आप देख सकते हैं ये पूरा रेबेलियन हुआ था। और इसके अंदर बताया जाता है कि जो पीजेंट थे under the Gajapati rulers of Orissa, तो उड़ीसा के अंदर जो गजपति रूलर्स थे उनके अंदर जो पीजेंट्स थे वो अपना मिलिट्री सर्विस देते थे किंग को, राजा को मिलिट्री सर्विस प्रोवाइड करते थे। और ब्रिटिशर्स ने क्या किया था, अपने आप को स्टैब्लिश कर दिया था इन उड़ीसा इन 1803। तो 1803 में ब्रिटिशर्स ने अपने आप को वहां पर उड़ीसा के अंदर स्टैब्लिश करना स्टार्ट कर दिया। और उस समय के जो किंग थे राजा Mukund Deva, he was the king of Khurda, उनको यहां से डीथ्रोन कर दिया, उनको अपनी गद्दी से हटा दिया ब्रिटिशर्स ने और अपने आप को स्थापित करने की कोशिश की। फिर अगले साल 1804 में आप देख सकते हो जो किंग है उसको यह चीज पसंद नहीं आया और उसने यहां पर रेबेलियन की सोची। देखना, रेबेलियन के बारे में जस्ट सोचा था कि हम यहाँ पर ब्रिटिशर्स के खिलाफ रेबल कर सकते हैं, लेकिन उसके बारे में ब्रिटिशर्स को पहले से ही खबर लग गई और जैसे ही वो लोग कुछ कर पाते, यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स हैं उन्होंने पूरी जो टेरिटरी है किंग की उसको अपने अंडर में ले लिया। और जाहिर सी बात है कि उसके अंदर जो भी पाइकाज, ये जो पीजेंट्स रहते थे, उनको उनका जो पूरा ई स्टेट है, जो भी कुछ था वो ब्रिटिशर्स के अंदर आ गया और सभी कुछ जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो ब्रिटिशर्स यहाँ पर संभालने लग गए। तो जाहिर सी बात है, आपने ये भी सुना होगा कि ब्रिटिशर्स के द्वारा कई सारे रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट वगैरह लाया गया था, जो कि काफी डिसएडवांटेजियस पोजीशन पर रखता था पीजेंट्स को, जो कि पाइकास को कभी भी पसंद नहीं आया। और लगातार इंटरफेरेंस किया जाता था ब्रिटिशर्स के द्वारा वहां की इकोनॉमी, रेवेन्यू सिस्टम को लेकर। एक प्रकार से आप कह सकते हो ब्रिटिशर्स जो हैं वो पीजेंट्स को लेकर एक्सप्लॉइट करते थे, ऑपरेशन उनके ऊपर किया जाता था। और फाइनली ये सारी जो चीजें होने लगी कुछ वर्षों के बाद, यहां पर जो पाइकाज हैं, जो पीजेंट्स हैं, उन्होंने रेबल कर दिया ब्रिटिशर्स के खिलाफ। तो ये रेबल कब हुआ? फाइनली जाकर 1817 में, सेकेंड ऑफ अप्रैल 1817 में आप देख सकते हो कि जो पीजेंट्स हैं उनको मोबिलाइज किया गया under the leadership of Bakshi Jagabandhu Bidyadhar. तो ये नाम यहां रखिएगा कि किसके लीडरशिप में ये पूरा रिवॉल्ट हुआ था, बख्शी जगबंधु विद्याधर। उनके द्वारा सभी जो पाइकाज हैं उनको मोबिलाइज किया गया और ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक प्रकार से जंग छेड़ दी गई। और जैसे ही ये चीज स्टार्ट हुआ, पूरे राज्य के अंदर आप कह सकते हो कि वाइल्ड फायर की तरह जो खबर है वो पहुंच गई और लोग इसको लेकर विद्रोह करने लग गए ब्रिटिशर्स के खिलाफ। लेकिन जाहिर सी बात है, यहाँ पर एक और चीज है कि ब्रिटिश ब्रिटिशर्स के पास बहुत सारी एडवांस टेक्नोलॉजी थी, गन थे उनके पास, तो काफी ज्यादा कन्फ्रंटेशन, एनकाउंटर्स देखने को मिले। और यहाँ पर आप देख भी सकते हो जो पाइकाज हैं उन्होंने गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को यहाँ पर जला दिया, पुलिसमैन को भी यहाँ पर जलाया गया, ब्रिटिशर्स की जो ट्रेजरी है उसको लूटने की कोशिश की गई। कई महीनों तक ये चलता रहा, रिवॉल्ट लगातार बढ़ता रहा आगे, लेकिन इवेंचुअली आपको पता है कि जो ब्रिटिश आर्मी है उन्होंने जीत हासिल कर ली, मतलब एक प्रकार से ओवर पावर कर दिया पाइकास को, क्योंकि पाइकास के पास उतना रिसोर्सेज नहीं था, वो कितने दिन तक इस चीज को सस्टेन कर पाते। फाइनली आप देख सकते हो 1825 में, मतलब ये पूरा जो रेबेलियन है 1817 से स्टार्ट हुआ था और फाइनली 1825 तक ये आपको देखने को मिलेगा। बहुत लंबे समय तक चला था, 8 साल के आसपास। जो विद्याधर थे, जो लीडर थे, उनको यहां पर जेल में डाल दिया जाता है और 4 साल के बाद उनकी जेल में ही मृत्यु हो जाती है। तो यही था पूरा आपका paika rebellion, पाइका विद्रोह। अब जहां तक उड़ीसा की बात है, ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ था 1817 का, तो उड़ीसा ने इसको लेकर डिमांड उठाई सबसे पहले 2017 में, और 2018 में आपको पता है कि जो स्टेट इलेक्शन वगैरह था वो भी चल रहा था, तो कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स भी आपको देखने को मिलेगी। 2017 में यहाँ पर जो स्टेट कैबिनेट है उन्होंने एक प्रपोजल फॉर्मली एक पास किया और सेंटर से अर्ज किया कि paika rebellion को first war of independence declare कर देना चाहिए। उन्होंने लेटर भी लिखा उस समय के होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी को और ये कहा कि भारत को अप्रिशिएट करते हुए यहाँ पर भारत के लोग इस चीज को अप्रिशिएट करें, पॉजिटिव वे में लें, करेक्ट पर्सपेक्टिव में हमें डालना चाहिए कि कौन सा फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था। स्टेट कैबिनेट ने प्रपोजल डाला कि ये जो पूरा रेबेलियन था it was described as a mass agitation, और इसी की वजह से हमको इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में डालना चाहिए। इनफैक्ट आगे चलकर 2019 में भी जो चीफ मिनिस्टर पटनायक जी हैं उनके द्वारा ये डिमांड किया गया था, क्योंकि उस समय एक और चीज मैं आपको बता दूं कि paika rebellion जो मेमोरियल है वो उड़ीसा के अंदर स्थापित किया गया था, लेइंग सेरेमनी चल रहा था जिसमें प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी भी शामिल हुए थे। उस समय भी चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने अपने डिमांड को दोहराया था। फिर यहां पर जो सेंटर का रिस्पॉन्स आया है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी रिटर्न रिप्लाई में देखिए क्या कहा है। उन्होंने ये कहा है कि जो भी प्रपोजल था उड़ीसा का उसको हमने कंसिडर किया और इसको एग्जामिन करने के लिए हमने कंसल्टेशन किया ICHR के साथ, that is Indian Council of Historical Research, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में आता है, उनके साथ हमने यहां पर विचार विमर्श किया और फाइनली जो उनके द्वारा रिकमेंडेशन दिया गया है उसके आधार पर यहां पर हम इसे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं डिक्लेयर कर सकते। लेकिन इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि क्योंकि ये काफी सस्टेन रेबेलियन था, 8 साल तक ये पूरा चला था और पॉपुलर अपराइजिंग था ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो हम इसको डेफिनेटली जो क्लास 8 की एनसीईआरटी बुक है हिस्ट्री की उसके अंदर इंक्लूड करेंगे। मतलब कि इस रेबेलियन के बारे में लिखा तो जाएगा लेकिन फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अभी भी जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 है वही बोला जाएगा। इसके अलावा जब ये पूरा मामला चल रहा था 2017 में, एक और मैं आपको चीज बताता हूं, केरला के अंदर जो कुछ हिस्टोरियंस हैं वो इस मूव को लेकर क्वेश्चन करने लगे। उनका कहना था कि अगर paika bidroha को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला जाता है तो ये इतिहास के साथ छेड़छाड़ करना होगा, क्योंकि उनका कहना था कि अगर हम केरला के अंदर भी देखें तो बहुत बहुत सारे 1857 के पहले बहुत सारे इस तरह के आपको रिवॉल्ट देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट केरला में जो हिस्टोरियंस हैं उनका कहना है कि 1721 में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ एक रिवॉल्ट छेड़ा गया था लोगों के द्वारा, जिसको बोला गया अटिंगल रिवॉल्ट। और इसके अंदर आप देख सकते हो करीब 133 जो इंग्लिश मैन हैं, सोल्जर्स हैं, उनको वहां पर लोगों ने मार दिया था। तो कई हिस्टोरियन का कहना है कि हमें तो फिर उस उस पर्टिकुलर इंसिडेंट को यहां पर फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस और इस तरह से डिक्लेयर कर देना चाहिए। तो फाइनली यहां पर आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये पूरा मामला क्या था, paika revolution क्या था, और, और यहां पर अभी भी जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 है उसी को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला जाएगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यहां पर कंफ्यूज मत हो जाना, लेकिन जो क्वेश्चन है ध्यान से पढ़िएगा, लिखा है कि who is the author of the book the first Indian war of independence 1857-59। ये जो पर्टिकुलर बुक है किसके द्वारा लिखी गई है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के, आ, के अंदर, वहां से जाकर आप प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। और अगर आप UPSC या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.